इंस्टेंटली फेयर, ब्राइट और ग्लोइंग स्किन चाहते हैं, जैसे कि आप मेरी वीडियो में देख रहे हैं, तो आपने dahi में चंद चीज़ें मिला के अपने फेस पे लगानी है तो आपको मिलेंगे इसके इंस्टेंट रिजल्ट्स। ये ना सिर्फ आपके फेस को ग्लोइंग स्किन में कन्वर्ट करेगा, आपकी स्किन में एक्स्ट्रा ग्लो पैदा करेगा, बल्कि आपके फेस पे जितनी भी एक्नी है, डार्क स्पॉट्स हैं, एक्नी स्पॉट्स हैं, उनको भी रिमूव करने में बहुत ज़्यादा हेल्प आउट करेगा। और इसके अलावा अगर आपके फेस पे डार्क पैचेस हैं या फिर डार्कनेस है, बहुत ज़्यादा टैनिंग हो चुकी है, तो उसको रिमूव करने के लिए भी बहुत बेहतरीन चीज़ है। तो इसके लिए सबसे पहले आपने क्या करना है, वीडियो को फुल वॉच करना है और अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहला पार्ट है आपके फेस की क्लेंजिंग का, आपके फेस से जितनी भी धूल मिट्टी है उसको रिमूव करने का। तो उसके लिए आपने फर्स्ट स्टेप में आपने क्या करना है, एक मैजिकल क्लेंजर तैयार करना है। तो जब भी क्लेंजिंग की हमारी जहन में बात आती है तो सबसे पहला जो इंग्रेडिएंट हमारे जहन में आता है वो है बेसन, जो कि नेचुरली क्लेंजिंग करता है, आपके फेस की डीप क्लेंजिंग करता है, जितनी भी डेड लेयर है आपके फेस की उसको रिमूव करता है। अगर उसमें हम लैक्टिक एसिड मिलाएं यानी कि dahi मिलाएंगे ना, तो ये सोने पे सुहागा है कि जब आप अपनी स्किन पे इसको अप्लाई करेंगे ना, तो जितनी भी इम्प्योरिटीज़ है, गंदगी है आपके फेस पे, उन सबको रिमूव करने की पावर रखता है ये छोटा सा पैक। सिर्फ दो चीज़ें आपने मिक्स करनी है आपस में, जिसमें आपने बेसन और dahi को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। इसका स्मूथ सा फाइन सा आपने पेस्ट तैयार कर लेना है। उसके बाद अपने फेस की आपने करनी है डीपली क्लेंजिंग। ये जो पावरफुल पैक है ना, ये ख़ास तौर पे आपके जो पोर्स में घुसा हुआ गंद है, जो कि एक्नी का बाइस बनता है, जितनी भी धूल मिट्टी हमारी स्किन के पोर्स में घुस जाती है, जिसकी वजह से हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा एक्नी आ जाती है, बहुत ज़्यादा पिंपल्स बनना स्टार्ट होते हैं ना, उस गंद को निकालने के लिए ये बहुत पावरफुल है ये पैक। आपने क्या करना है कि अच्छे से अपने फेस की क्लेंजिंग करनी है। यहाँ पे आजकल मैं कुछ ट्रैवल कर रही हूँ और मेरी जो स्किन है वो काफ़ी ज़्यादा टैन लग रही है, काफ़ी ज़्यादा डार्क लग रही है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको अपनी स्किन पे लाइव रिजल्ट शो करवाऊंगी कि इंस्टेंटली इसने मेरे फेस को नीट एंड क्लीन कर दिया है। अब यहाँ पे आप मेरी स्किन का जो टेक्सचर है वो चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले लें क्योंकि बिफोर एंड आफ्टर रिजल्ट्स आप चेक कर सकें। ऑल ओवर द फेस आपने बहुत अच्छे तरीके से इसकी एप्लीकेशन कर लेनी है, अपने फोरहेड पे, अपनी चिक्स पे, इवन अपनी गर्दन को भी आपने नहीं भूलना है। जब भी कोई भी स्किन केयर अप्लाई करें तो अपनी गर्दन पे उसको लाजमी लाजमी अप्लाई किया करें, ताकि आपकी जो स्किन का कलर है और आपकी जो बॉडी का कलर है वो आपस में मैच कर सके। और यहाँ पे आपने अपने हैंड्स एंड फीट को भी नहीं भूलना है, क्योंकि हमारी बॉडी के हर पार्ट को क्लेंजिंग की ज़रूरत होती है। ये ज़रूरत होती है कि उसके अच्छे तरीके से सफाई की जाए। जिस तरह से घर में हम रहते हैं और हमें सफाई की बहुत ज़रूरत होती है, इसी तरह से आपको अपने फेस को भी डीपली साफ़ करना चाहिए, डीपली उसकी क्लेंजिंग करनी चाहिए, ताकि आपके फेस पे कोई भी बैक्टीरिया ना लगे और ना ही आपके फेस पे किसी भी किस्म की एक्नी आए। अगर एक्नी आएगी तो फिर डार्क स्पॉट्स भी होंगे, आपके फेस पे पिगमेंटेशन भी होगी और आपका फेस बहुत जल्दी बूढ़ा लगना स्टार्ट हो जाएगा। अच्छे से आपने अपने फेस की डीपली क्लेंजिंग करना है। ये dahi & besan का वो जो स्टेप है ना, आप डेली बेसिस पे कर सकते हैं, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्योंकि डेली बेसिस पे हमें अपनी स्किन की सफाई करनी है तो इसका ज़ीरो साइड इफ़ेक्ट है, आप इसको डेली बेसिस पे कर सकते हैं। अच्छे से ऑल ओवर the face आपने मसाजिंग करनी है, तकरीबन छः से सात मिनट तक मसाजिंग का आपने स्टेप कंप्लीट करना है। और जब आप फेस वॉश करेंगे ना तो आपकी स्किन भी इसी तरीके से नीट एंड क्लीन हो जाएगी, जैसे कि आप मेरी वीडियो में देख रहे हैं। इंस्टेंटली मेरी स्किन पे ग्लो आ चुका है, मेरी स्किन जो है वो चमक रही है, क्योंकि जितनी भी डेड लेयर है वो रिमूव हो चुकी है, जितनी भी मेरी स्किन में धूल मिट्टी गंद वगैरह घुसा हुआ है ट्रैवलिंग का, या फिर आप जब कहीं बाहर जाते हैं ना तो बहुत ज़्यादा छोटे छोटे ज़र्रात जो कि गंद की सूरत में हमारे फेस में घुस जाते हैं, तो उनको रिमूव करना बहुत ज़रूरी होता है। अभी जो मैं नेक्स्ट पैक तैयार करने जा रही हूँ, इसको अप्लाई करने से पहले आपने जो क्लेंजिंग का स्टेप है वो लाजमी करना है अगर आप बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट चाहते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए एक से डेढ़ चम्मच मकई का आटा। इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि कॉर्न फ्लोर जो कि हमें मिलता है आसानी से किसी भी शॉप से आपको मिल जाता है, आपने वो लेना है मकई का आटा। उसमें आपने ऐड करना है एक चम्मच पत्ती, टी लीव्स जो हम घर में चाय बनाने के लिए पत्ती यूज़ करते हैं ना, आपने वो इसमें ऐड करनी है एक चम्मच। उसके बाद आपने क्या करना है, इसमें मिला देना है थोड़ा सा dahi. अब यहाँ पे टी लीव्स के बारे में आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना, ये डीपली आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करता है, आपकी स्किन को स्क्रब करता है, आपके फेस की जो डार्कनेस है उसको रिमूव करता है और इसके अलावा जितने भी आपके फेस पे डार्क स्पॉट्स हैं उनको रिमूव करने की सलाहियत रखता है। इतना पावरफुल है ये पैक। ये टी लीव्स की वजह से ये पैक की जो आ, कह लो कि रिजल्ट्स हैं ना वो डबल हो जाते हैं। अच्छा जी, आपने लास्ट में इसमें ऐड करना है dahi, लेकिन मज़ीद आपने नेचुरल इंग्रेडिएंट्स और इसमें ऐड करना है, तो यहाँ पे आपने वीडियो को हरगिज़ नहीं छोड़ना है। अच्छे तरीके से आपने मिक्सिंग करनी है, dahi मिक्स करके अच्छे से इसको मिक्स करना है। अगर यहाँ पे आपको दिक्कत पेश आ रही हो, थोड़ी लिक्विड की ज़रूरत हो, तो आप मज़ीद इसमें dahi ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आपने सिर्फ और सिर्फ इसकी जो मिक्सिंग है वो dahi से ही करनी है। फर्स्ट वाले पैक की भी और सेकंड वाले पैक की भी dahi से ही मिक्सिंग करनी है, किसी और चीज़ से इसको मिक्स नहीं करना है अगर आप ज़बरदस्त रिजल्ट चाहते हैं। अच्छे तरीके से आपने इन चीज़ों को मिक्स कर लेना है। जब आप इसको मिक्स करेंगे तो ये स्मूथ सा फाइन सा इस तरह से पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। तो अब लास्ट में हमने इसमें मज़ीद एक नेचुरल चीज़, नेचुरल इंग्रेडिएंट ऐड करना है जिसको हम बोलते हैं शहद। अगर आपकी स्किन पे सूट करता है तो इसको हर रेमेडी में बिल्कुल थोड़ा सा यूज़ लाजमी किया करें।
आपकी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करता है, डीपली आपकी स्किन को हाइड्रेट रखता है। अच्छे तरीके से तमाम चीज़ों को आपने मिक्स कर लेना है और इसको लगाना भी आपने जिस तरीके से है वो भी मैं आगे चल के वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये स्किन केयर के जो दो स्टेप हैं आपने इकट्ठे करने हैं। अक्सर आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ होते हैं कि आप ये दोनों पैक एक ही दिन लगाने हैं, तो जी हाँ, फर्स्ट स्टेप क्लेंजिंग का है और सेकंड स्टेप ये वाइटनिंग पैक है। ये दोनों चीज़ें आपने एक ही दिन में करनी है और इसके अलावा जिस तरीके से मैं बता रही हूँ सेम टू सेम आपने इसी तरीके से करना है अगर आप बेहतरीन रिजल्ट्स चाहते हैं। अच्छे से यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि पैक तैयार हो चुका है और इसको भी मैं अपने फेस पे अप्लाई करना स्टार्ट करूँगी और साथ साथ बताऊँगी कि वीक में आपने इसको कितनी दफ़ा अप्लाई करना है। ऑल ओवर द फेस आपने बहुत अच्छे तरीके से इसकी एप्लीकेशन कर लेनी है। जहाँ जहाँ पे आपको एक्नी का इशू है, पिगमेंटेशन है, डार्क स्पॉट्स है, मेलाज्मा है, आपके फेस पे डार्क पैचेस हैं, डार्कनेस है, इवन अपनी नेक पे भी आपने इसको अच्छे तरीके से अप्लाई कर लेना है। और ये जो सेकंड पैक मैं बना के लगा रही हूँ इसको आपने वीक में थ्री डेज़ इस्तेमाल करना है, डेली बेसिस पे इसको इस्तेमाल नहीं करना है। फर्स्ट जो क्लेंजिंग का स्टेप है वो आप डेली बेसिस पे कर सकते हैं, सुबह शाम भी कर सकते हैं, लेकिन ये जो सेकंड स्टेप, ये जो वाइटनिंग पैक है, ये आपने वीक में थ्री डेज़ अप्लाई करना है। ऑल्टरनेट डेज़ में आपने इसको अप्लाई करना है, जैसे एक दिन छोड़ के एक दिन, इस तरीके से आपने इसको अप्लाई करना है। इसको आपने लगा रहने देना है तकरीबन नौ से दस मिनट अपनी स्किन पे। उसके बाद आपने इसकी मसाजिंग स्टार्ट करनी है। इसको आपने टोटली ड्राई नहीं करना है, सेमी ड्राई करना है। उसके बाद अच्छे से अपने फेस की आपने मसाजिंग करनी है। इससे आपकी जो स्किन है वो एक्सफोलिएट होगी, आपकी स्क्रबिंग का जो स्टेप है वो कंप्लीट होगा। मसाजिंग करने के बाद अपने फेस को आपने कर लेना है वॉश। तो कुछ इस तरह के आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। इंस्टेंटली मेरी स्किन जो है ब्राइट हो चुकी है, फेयर हो चुकी है। यहाँ पे रिजल्ट्स, इसके लाइव रिजल्ट्स आपके सामने हैं। तो इस स्किन केयर को आपने लाजमी ट्राई करना है। तो यहाँ पे अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाजमी लाजमी सब्सक्राइब करिएगा। फिर आऊँगी अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।